हेलो नमस्कार एंड welcome friends, मैं सूरज कुमार आप सबका फिर से स्वागत करता हूं अपने YouTube channel knowledge disclosure में। गाइज आज मैं आपको वीडियो बताने वाला हूं जिसके थ्रू हम अपने Amazon Pay का बैलेंस अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर पाएंगे। जो मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बनाई है इस पर, और उसमें शायद मैंने अच्छे से एक्सप्लेन नहीं किया आप लोगों को, उसमें थोड़े इशू आ रहे थे, वो सारे इशू मैं आज आपको इसमें क्लियर करने वाला हूँ। चार्ज इसमें आपको लगने वाला है टोटल 2.5%। हाँ, 2-2.5% का चार्ज लगने वाला है आपको आपके अमाउंट को ट्रांजेक्शन करने पे। जैसे अगर आप 100 रुपीज़ ट्रांसफर करते हो तो उसमें 2.5 रुपये कट जाएंगे, 97.5 रुपीज़ आपके अकाउंट में आ जाएंगे, बैंक अकाउंट में। तो 2.5% चार्ज की ये वीडियो है, मेरे ख्याल से सबसे बेस्ट वीडियो है। अगर आपको अपने Amazon Pay का बैलेंस अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करना है तो ये बेस्ट एप्लीकेशन है उस प्रोसेस के लिए। तो गाइज जो भी हमारे चैनल पे न्यू है, जो भी फ्रेंड्स जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, फटाफट जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस देख रहे हैं आप ये डिस्प्ले में, ये है जो एप्लीकेशन हम यूज करने वाले हैं अपने Amazon Pay का बैलेंस अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने के लिए 2.5% चार्जेस के साथ। हाँ, बहुत ही मिनिमम चार्जेस है, इतना तो क्रेडिट कार्ड का पैसा निकालने में लग जाता है 3%। Amazon Pay का फ्री का जो हमारा अमाउंट है उस पर 2.5% पे हमें अकाउंट में लेना है, उसके लिए एप्लीकेशन है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। सारा प्रोसीजर बताऊंगा, आप डायरेक्ट नहीं करेंगे, आपने डायरेक्ट डाउनलोड कर लिया और डायरेक्ट प्रोसीड कर देंगे ट्रांजैक्शन के लिए तो नहीं होगा। मैं इसमें कुछ चीज़ें बताऊंगा आपको, पहले वो फॉलो करनी होगी जो कि मैं बताने जा रहा हूं आपको। सबसे पहले आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, मैंने लिंक दिया हुआ है अपने डिस्क्रिप्शन में, वहां से एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर लेंगे। उसके बाद इस पर आप अपना अकाउंट क्रिएट कर लेंगे, आपका नाम, नेम, आपके मोबाइल नंबर, आपका सरनेम, आपकी सारी डिटेल्स, ईमेल आईडी वगैरह एंटर करके आपका ये क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद गाइस सीधा आप ट्रांजैक्शन पे नहीं जाएंगे, उसके बाद क्या प्रोसेस करने हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, जो इंटरफेस आपको दिख रहा है सामने, बिल्कुल ऐसा इंटरफेस आपको दिखने लगेगा लॉगिन करने के बाद। उसके बाद जो ये टॉप कॉर्नर पे आपको दिख रहा है, ये जो सूरज कुमार जो मेरा नाम लिखा हुआ है, hello Suraj Kumar, right corner top side आप देखेंगे, इस पर क्लिक करेंगे आप। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए ये जो ऑप्शन दिख रहा है आपको KYC का जो ऑप्शन दिख रहा है आपको, यहाँ क्लिक करके आपको अपना पैन कार्ड अपलोड करना है, पैन कार्ड की डिटेल्स डालनी है। ये KYC verify होने में थोड़ा टाइम लेगा, वेरीफाई होने के बाद ही आप ट्रांजैक्शन करेंगे तो ट्रांजैक्शन कंप्लीट होगी, उससे पहले ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे आप। तो पहले KYC, पहले अकाउंट क्रिएट करना है, उसके बाद KYC complete करनी है। उसके बाद क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद आप सेम इंटरफेस पर दोबारा आ जाएंगे जैसे आपकी KYC verify हो जाती है। उसके बाद जो बॉटम पे ये चार ऑप्शन दिख रहे हैं आपको, होम, बैंक, ईमेल, मोबाइल और इनबॉक्स। तो इसमें से बैंक ऑप्शन जो दिख रहा है आपको, इस बैंक ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। बैंक ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद गाइज ये इंटरफेस खुल जाएगा। ये मेरे जो मैंने ऑलरेडी बैंक अकाउंट्स रजिस्टर कर रखे हैं वो शो हो रहे हैं यहाँ पे। आपको क्या करना है, जो टॉप राइट कॉर्नर पे प्लस का आइकन शो हो रहा है, इस प्लस के आइकन पे आप क्लिक करेंगे। इस प्लस के आइकन पे क्लिक करके आप यहाँ पर सारी डिटेल्स अपनी अकाउंट की एंटर करेंगे।
अकाउंट करने के बाद आपको जो अमाउंट सेंड करना है, जो भी है, जो पर्पज़ है वो, और यहाँ पे हाई की जगह नॉर्मल सेलेक्ट करेंगे। एक दिन का डिफरेंस होता है हाई और नॉर्मल में। हाई करेंगे तो 10 अगस्त को ट्रांजैक्शन कंप्लीट होगी, नॉर्मल करेंगे तो 11 अगस्त को होगी। और इसमें परसेंटेज ऑफ चार्जेस 3% लगते हैं हाई में अराउंड, नॉर्मल में लगता है 2.5%। तो हम 2.5% में ही करेंगे ट्रांजैक्शन। जैसे ही आप यहाँ पे एक बार ट्रांजैक्शन कर लेते हैं तो एग्जिस्टिंग पे में आपका बैंक अकाउंट शो होने लगेगा, जैसे मेरे ये शो हो रहे हैं। तो मैं ऑलरेडी मैंने की हुई है ट्रांजैक्शन amazon के, 3 बार मैं अमाउंट निकाल चुका हूँ। तो चलिए मैं एक बार और निकाल के आपको दिखाता हूँ। मैं अपना कोई भी सेलेक्ट कर लेता हूँ इसमें से। चलिए सेलेक्ट करने के बाद मैं आई का ऑप्शन आपको दिखाता हूँ। देखिए मैंने एक अपना टॉप का बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर लिया है, फिर पे पे क्लिक कर दिया था। उसके बाद देखिए ये ऑप्शन आ गया है। मेरी सारी डिटेल्स जो मैंने एंटर की थी फर्स्ट टाइम वो रजिस्टर हो जाती है ऑलरेडी, वो शो हो रही है आपको सामने। इसके बाद कितना अमाउंट मुझे ट्रांसफर करना है वो यहाँ पे एंटर करना है। देखिए मैं यहाँ पे अमाउंट लिखता हूँ, मुझे करना है 757 रुपीज़, सॉरी हाँ 757 रुपीज़ मुझे सेंड करने हैं अपने अकाउंट में। तो देखिए हाई के हिसाब से 21 रुपये चार्ज लग रहा है इसमें, पर मुझे हाई नहीं, मुझे नॉर्मल सेलेक्ट करना है। इसमें 18 रुपये मतलब ऑलमोस्ट 19 रुपये चार्ज लगेगा और सारा जो भी अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा। ऑलरेडी आप इतना अमाउंट यहाँ लिखेंगे, उसका एक्स्ट्रा अमाउंट ये ऐड होगा इसमें चार्जेस, फिर ये कटेगा, उतना आपको पे करना है। जैसे 757 और ये 19 रुपीज़ इसमें ऐड होंगे तो 776 हो गया एक अराउंड 776 आप पे करेंगे। उसके बाद 757 आपके बैंक अकाउंट में पैसा आ जाएगा। गाइस उसके बाद जो पर्पस ऑप्शन शो हो रहे हैं, पर्पस पे जाके आप एक पर्पस सेलेक्ट कर लेंगे, कोई भी, कोई इशू नहीं है, कुछ भी सेलेक्ट कर सकते हैं। Gym fees, utility, general payment, मैं जनरल पेमेंट ही सेलेक्ट करता हूँ। जनरल पेमेंट सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद पे पर क्लिक करेंगे। गाइस जो नीचे ऑप्शन आ रहा है पे, यहाँ पे पर क्लिक करते हैं। पे पर क्लिक करने के बाद देखिए ये इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ पे देखिए चार्जेस जुड़ के अमाउंट यहाँ मेंशन आ गया है। ये चार्जेस देखिए, सेटलमेंट अमाउंट 557, 18 रुपीज जो ट्रांजैक्शन चार्जेस लग रहे थे, 2.5% जो चार्ज लग रहा है हमें, 775.92 टोटल अमाउंट हो गया। तो गाइस अब यहाँ पे पे पर क्लिक करेंगे हम। पे पर क्लिक करने के बाद देखिए ये इंटरफेस खुल गया है। इस इंटरफेस में आपको क्या सेलेक्ट करना है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए मोबीक्विक वॉलेट आ रहा है, नेट बैंकिंग आ रहा है, अमेरिकन एक्सप्रेस कार्ड आ रहा है और टॉप वाले ऑप्शन पे मास्टर कार्ड, वीजा और रूपे और लास्ट में वॉलेट का ऑप्शन आ रहा है। तो हम टॉप फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने इंटरफेस खुलेगा, इसको हम फॉलो करेंगे। देखिए इंटरफेस खुल गया, debit card, credit card, net banking, UPI and wallet. ये जो वॉलेट शो हो रहा है नीचे ऑप्शन, हम वॉलेट ऑप्शन क्लिक करेंगे। इसके बाद देखिए इसमें ऑप्शंस में सारे वॉलेट हमें मिल जाएंगे। तो हम अपनी कंफर्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग Amazon Pay का सिलेक्ट करेंगे। अदरवाइज इसमें Reliance Jio money wallet, Ola money wallet, PhonePe wallet, PayZapp wallet, Airtel money सारे होते हैं। अगर किसी में भी आपका पैसा फंसा हुआ है तो इस एप्लीकेशन के थ्रू निकाल सकते हैं। पर अभी फिलहाल में तो हमारा सबका पैसा Amazon में ही है, जो हमने फ्री में कैशबैक के थ्रू अर्न किया हुआ है। तो हम Amazon Pay यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। Amazon Pay select करने के बाद पे नाउ पर क्लिक करेंगे। पे नाउ पर क्लिक करने के बाद देखिए प्रोसीड करेंगे ट्रांजैक्शन, Amazon का इंटरफेस खुल जाएगा। Amazon का इंटरफेस खुल गया। देखिए गाइज अब यहाँ पर हमें लॉगिन करना है। यहाँ आप अपना ईमेल आईडी या भी आपका पासवर्ड जो भी है उसे डाल के आप लॉगिन कर लेंगे। चलिए मैं लॉगिन करके जो इंटरफेस खुलता है वो मैं आपको शो करता हूँ। देखिए गाइज मैंने लॉगिन कर लिया है, मेरे को OTP टू स्टेप वेरिफिकेशन मैंने amazon Pay पे ऑन कर रखी है, OTP भी आ गया, OTP receive हो गया। अब साइन इन पे क्लिक करते हैं। साइन इन पे क्लिक कर दिया है मैंने। देखिए अब जो इंटरफेस खुलेगा इसके बाद वो मैं आपको शो करता हूँ। देखिए ये आ गया मेरे Amazon Pay का बैलेंस हो रहा है आपके सामने 776.50 रुपीज़ मेरे Amazon Pay balance में है, जिसमें से 775.92 पे हो जाएगा और 757 रुपीज़ मेरे बैंक अकाउंट में चले जाएंगे। तो पे नाउ पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर पे नाउ पर क्लिक करने के बाद देखिए ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल मेंशन आता है, वो मैं आपको शो कर देता हूँ ताकि आपको ट्रस्ट हो जाए पूरा के वर्किंग ट्रिक है, बहुत ही यूजफुल ट्रिक है, कोई इशू नहीं है इसमें। देखिए सक्सेस हो गया है ट्रांजैक्शन, देखिए सारी डिटेल सक्सेस हो गई यहाँ पे। अब मैं आपको शो कर देता हूँ जो मेरे को ट्रांजैक्शन शो हो रही है वहाँ पे, वो मैं आपको होम पे जाके ट्रांजैक्शंस पे जाके मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए ट्रांजैक्शंस का ऑप्शन आ रहा है, ट्रांजैक्शन का ऑप्शन हम देख लेते हैं। ट्रांजैक्शन के ऑप्शन में डिटेल्स दिखा देता हूँ मैं आपको। जो हमारी फर्स्ट ट्रांजैक्शन है, देखिए दोनों तीनों ट्रांजैक्शन मैंने Amazon से करी है, 500, 488, 775। ये देखिए फर्स्ट ट्रांजैक्शन मैं ओपन करके दिखाता हूँ कि सक्सेसफुल हो गई है। सेटलमेंट डेट 11 तारीख की है, 11 तारीख या उससे पहले ये अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में आ जाएगा। देखिए सेटलमेंट अमाउंट है 557 रुपीज़। बाकी बैंक डिटेल्स जो मैंने एंटर करी थी पे के टाइम वही शो हो रही है, उसी बैंक में ये पैसा आएगा। तो गाइज ये थी ट्रिक Amazon Pay का बैलेंस अपने बैंक अकाउंट में लेने के लिए, वो भी सिर्फ 2.5% चार्जेस में। तो भाई फटाफट जाओ और वीडियो को पहले लाइक करो, उसके बाद प्रोसेस स्टार्ट करो। एप्लीकेशन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में सबसे नीचे लिंक दिया हुआ है, बॉटम में जाएंगे लास्ट में आप, वहां एप्लीकेशन का लिंक है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं एप्लीकेशन को एंड प्रोसीड कर सकते हैं आप फिर सारी ट्रांजैक्शंस को। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना और कमेंट बॉक्स में अगर कोई इशू आ रहा है, आपको ट्रांजैक्शन नहीं कर पा रहे हैं, तो कमेंट बॉक्स में मुझसे जरूर पूछना। Thank you guys, thank you for watching my video.